उत्तर कोरिया के नेता किम जोंग उन की बहन किम योजोंग ने जब से दक्षिण कोरिया को धमकी दी है, तब से वह सुर्खियों में हैं। किम योजोंग का यह बयान दक्षिण कोरिया के रक्षा प्रमुख सुह वूक के उस बयान के बाद आया है, जिसमें उन्होंने कहा था कि उनके देश के पास उत्तर कोरिया में किसी भी लक्ष्य को निशाना बनाने के लिए सटीक हमले करने की क्षमता है। किम यो जोंग ने अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन की उस चेतावनी पर भी निशाना साधा जिसमें उन्होंने कहा था कि उत्तर कोरिया की परमाणु आक्रामकता से किम शासन का अंत हो जाएगा। उत्तर कोरिया के एक विशेषज्ञ ने फॉक्स न्यूज़ डिजिटल के साथ चर्चा की कि किम जोंग उन की बहन किम यो जोंग पिछले हफ्ते रूस में आश्चर्यजनक उपस्थिति के बाद दुनिया की सबसे खतरनाक महिला क्यों हैं। हाल के दिनों में जोंग उनको दक्षिण कोरिया के खिलाफ एक नए, अधिक कठोर दबाव अभियान में अग्रणी भूमिका निभाते हुए देखा गया है। विश्लेषकों ने किम यो जोंग को अपने भाई के संभावित उत्तराधिकारी के रूप में पहचाना है और ली का मानना है कि वह अपने भाई के बच्चों के लिए एक रीजेंट के रूप में काम कर सकती है, जब तक कि वे सत्ता के लिए रेडी नहीं हो जाते, भले ही इससे कुछ तनाव पैदा हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। कृपया मेरे YouTube चैनल को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करें।